आज की वीडियो में हम बात करेंगे Epistaxis की। इसे आम भाषा में ब्लीडिंग फ्रॉम नोज या फिर नाक से खून आना कहते हैं। हम जानेंगे Homeopathy में ऐसी कौन-कौन सी दवाई है जिन्हें लेने से आपको इससे बहुत जल्द आराम मिलेगा। बस आपको अपने सिम्टम के अकॉर्डिंग ही मेडिसिन लेनी है। जिस मेडिसिन से आपके सिम्टम मिलते हैं आपको वही मेडिसिन लेनी है, आपको बहुत जल्द आराम मिल जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं। पहली मेडिसिन है Bryonia क्यू। इसका सिम्टम है head remedy bleeding worse by slightest motion, यानी कि ये इसकी मुख्य दवा है और ऐसे पेशेंट को हल्की सी भी मोशन से या फिर हल्की सी भी छेड़छाड़ से तुरंत नाक से खून आने लगता है। स्पेशली बेनिफिशियल फॉर यंगस्टर, और ये युवाओं की मुख्य दवा है। तो ऐसी कंडीशन में आपको Bryonia क्यू मेडिसिन लेनी चाहिए। देन इसके बाद Ipecac 30, इसका सिम्टम है blood bright red nausea clean tongue, यानी कि खून का रंग चमकदार होता है, साथ में जी मिचलाता है और जी बिल्कुल साफ हो। तो ऐसी कंडीशन में Ipecac 30 मेडिसिन लेने से बहुत जल्द आराम मिलता है। इसके बाद है China 30, इसका सिम्टम है blood dark and clotted, blood बहुत गाढ़ा होता है और जमा हुआ होता है। ब्लीडिंग सो प्रोफ्यूज, खून बहुत मात्रा में निकलता है। That it causes fainting, जिसके कारण पेशेंट को चक्कर भी आ जाते हैं, यानी कि मूर्छा भी आ जाती है। एंड रिंगिंग इन ईयर्स, और उसके कान में घंटी बजती है। तो ऐसी कंडीशन में China 30 मेडिसिन लेनी चाहिए। देन इसके बाद है Cynadon Dactylon क्यू। इस मेडिसिन का सिम्टम है epistaxis with bright red colour, aggravate from heat of sun after coughing, यानी कि यदि धूप में जाने से नाक से खून आने लगे या फिर खांसी के बाद नाक से खून आने लगे तो ऐसी कंडीशन में आपको Cynadon Dactylon क्यू मेडिसिन लेनी चाहिए, इससे आपको बहुत जल्द आराम मिलेगा। इसके बाद डार्क और black stringy nasal bleeding generally in hot weather, यानी कि यदि आपकी नाक से काला या फिर गाढ़ा खून निकले जो कि तार के रूप में हो और जनरली गर्म मौसम में हो, तो ऐसी कंडीशन में आपको Crocus Sativus 200 मेडिसिन लेनी चाहिए। और इसके साथ में आप biochemic remedy Ferrum Phos 3x ले सकते हैं, इससे भी आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो यहाँ पे हमने बात करी है नेज़ल ब्लीडिंग की कुछ ऐसी मेडिसिन की जो कि बहुत अच्छा काम करती है। तो आपको अपने सिम्टम के अकॉर्डिंग इनमें से कोई मेडिसिन ले लेनी है, आपको बहुत जल्द आराम मिल जाएगा। धन्यवाद।